हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको खांसी और छींक के साथ यूरिन निकल जाता है, पेशाब आ जाता है, आपके कपड़े ख़राब हो जाते हैं और इस डर के मारे आप कहीं बाहर नहीं जा पाते, अपना रूटीन काम नहीं कर पा रहे? तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपसे इसी विषय पर बात करने जा रही हूँ कि यदि खांसी के साथ या छींक के साथ आपका यूरिन लीकेज हो रहा है तो ऐसी स्थिति में क्या करें? क्या ये कोई सीरियस प्रॉब्लम है या इसका इलाज संभव है या इसके लिए क्या प्रिकॉशंस रखनी चाहिए जिसकी वजह से हमें ये प्रॉब्लम ना हो? जनरली जब भी आप खांसते हैं, छींकते हैं, वज़न उठाते हैं या पेट पर ज़ोर पड़ता है जिसकी वजह से आपको थोड़ा सा दो चार बूंद पेशाब निकल जाता है, लीक हो जाता है, तो हम लोग उसको स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस यानी कि SUI के नाम से जानते हैं। ये कॉमन डायग्नोसिस है। पेशेंट जब सिम्टम बताता है उसी के हिसाब से डायग्नोसिस बन जाता है। और इसको चेक करने के लिए डॉक्टर आपको फुल ब्लैडर यानी कि जब पेशाब रोक कर काउच पर लिटाकर फिर चेक करते हैं और आपको खांसने के लिए बोलते हैं और सामने जब पता चलता है कि खांसने से छींकने से यूरिन निकल रहा है, थोड़ा-थोड़ा यूरिन पास हो रहा है, तो ये डायग्नोसिस कंफर्म हो जाता है। और साथ ही साथ अगर यदि फिंगर के सपोर्ट लगाने से यानी कि वजाइना के अंदर दो फिंगर डालकर पेशाब की थैली को सपोर्ट करने से ये रुक जाता है, दैट मीन्स कि आपका निचला हिस्सा कमज़ोर हो गया है जिसको आप सपोर्ट करने की ज़रूरत है और उस कमज़ोरी की वजह से आपको यूरिन लीकेज हो रहा है। तो ये डायग्नोसिस हमारा कंफर्म हो जाता है और ट्रीटमेंट का एक डायरेक्शन भी हमें मिल जाता है। लेकिन यदि इसको और ज़्यादा कंफर्म करना हो तो यूरोफ्लोमेट्री नाम का टेस्ट होता है जिसमें कि आप यूरिन पास करते हैं और उसका जब मेजरमेंट लिया जाता है तो उससे पता चलता है कि एग्जैक्टली आपको स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस ही है और किसी प्रकार का इनकॉन्टिनेंस यानी कि यूरिन लीकेज की समस्या नहीं है, क्योंकि कुछ और समस्या भी हो सकती है जिसकी वजह से भी आपको ये समस्या हो सकती है। तो जब भी आपको इस प्रकार की कोई तकलीफ़ हो तो आप डॉक्टर से ज़रूर मिलिए, क्योंकि हर बीमारी का इलाज संभव है। ऐसा नहीं है कि ये ऐसी कोई लाइलाज बीमारी है जिसका इलाज नहीं किया जा सकता। आप घर पे परेशान होती रहती है, किसी से आप ये बीमारी शेयर नहीं करती हैं और आपको कई बार ऑकवर्ड लगता है कि ये मुझे कैसे बताऊं किसी को, बट एक सिंपल नॉर्मल बीमारी है, नॉर्मल प्रॉब्लम है, हर लेडी को हो सकती है और जनरली 40 से 50 साल की उम्र में होने लगती है। और जिन लेडीज़ की डिलीवरीज ज़्यादा होती है, जिनका पेल्विक फ्लोर यानी कि निचला हिस्सा बच्चेदानी के रास्ता कमज़ोर हो गया है, उन लोगों में ये ज़्यादा देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर किसी को खांसते रहने की प्रॉब्लम है यानी कि किसी को क्रॉनिक काफ है या फिर किसी को जैसे कॉन्स्टिपेशन रहता हो या किसी को नॉर्मल डिलीवरीज ज़्यादा हुई हों, तो ऐसे लोगों को ये बीमारी होने की संभावना बढ़ जाती है। इसके अलावा जो लोग स्मोकिंग करते हैं उनको भी ये प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि स्मोकिंग से खांसी ज़्यादा आती है और इसके अलावा स्मोकिंग से थोड़ा कनेक्टिव टिश्यू भी कमज़ोर हो जाता है। यदि आपको इस तरीके की समस्या है, डॉक्टर ने आपका टेस्ट करवा कर कंफर्म कर दिया है कि आपको स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस है, तो डेफिनेटली अब आपको उसके इलाज की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसमें जो सबसे प्राइमरी तौर पर बताया जाता है तो यूरिन का टेस्ट कराकर यूरिन कल्चर कराया जाता है और यूरिन कल्चर करके ये कंफर्म किया जाता है कि आपको किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन नहीं है। यदि किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन आता है तो डेफिनेटली पहले उसका ट्रीटमेंट किया जाता है। दूसरा, आपको कीगल एक्सरसाइजेस करने के लिए बताया जाता है। कीगल एक्सरसाइजेस होता है कि इसमें यूरिन आने पर यूरिन को होल्ड किया जाता है और नीचे से पेल्विक फ्लोर को थोड़ा टाइट किया जाता है और इतना टाइट रखा जाता है कि वो अपने आप लूज़ हो जाए। तो ऐसे एक सेट में चार या पाँच बार एक्सरसाइज कम से कम करनी होती है। दिन में दो से तीन बार या चार बार, जितनी बार भी आप एक्सरसाइज करेंगे उतना ही आपका पेल्विक फ्लोर मजबूत होगा और आपको इस समस्या से निजात मिल सकती है। शुरुआती अवस्था में इलाज संभव है एक्सरसाइज से, बट यदि आपकी समस्या ज़्यादा है, बहुत पुरानी है और बहुत ज़्यादा मात्रा में यूरिन निकल रहा है, हल्का सा खांसने से और छींकने से ही यूरिन लीकेज हो जाता है, तो डेफिनेटली आपको सर्जरी की ज़रूरत पड़ेगी। जब हम सर्जरी की बात करते हैं तो उसमें दो प्रकार की सर्जरीज होती हैं। एक होता है ट्रांस वजाइनल सर्जरी, एक होता है लेप्रोस्कोपिक सर्जरी। जब वजाइना से सर्जरी की बात करते हैं, यानी कि बच्चेदानी के रास्ते की तरफ से बात किया जाता है, तो उसमें टेप लगाई जाती है जो जनरली जाली होती है, जो हर्निया के अंदर काम में लेते हैं। तो जो 30 सेंटीमीटर के आसपास की एक लंबी जाली होती है जो बहुत पतली होती है, यानी कि आधा सेंटीमीटर चौड़ी होती है, उसको जो पेशाब की नली होती है उसके सपोर्ट में नीचे से डाला जाता है ताकि पेशाब की नली को सपोर्ट मिल जाए। तो जब भी आपका pressure बढ़ेगा, यानी कि जब आप खांसेंगे छींकेंगे तो जब ब्लैडर के ऊपर प्रेशर पड़ेगा तो वो नीचे नहीं सरकेगी, और जैसे ही नीचे सरकेगी तो उसके नीचे एक सपोर्ट है जिसकी वजह से यूरिथ्रा उसके ऊपर बंद हो जाती है, फिर आपको यूरिन लीकेज बंद हो जाता है। लेकिन इस ऑपरेशन में जो कि बच्चेदानी के रास्ते से वजाइना से किया जा रहा है, तो कई बार मैश इरोजन की समस्या हो सकती है, यानी कि जो जाली है जनरली तो हम लोग उसको वापस स्किन से कवर कर देते हैं, बट कई बार वापस से बाहर निकल आती है, तो एक थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, बट ऑपरेशन बहुत इफेक्टिव है, 98 टू 99 परसेंट तक इफेक्टिव है और आपको बहुत आराम आ जाता है। इसमें बहुत ज़्यादा बेहोश करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बस कमर के निचले हिस्से को सुन किया जाता है और उसी से ये ऑपरेशन हो जाता है। और ऑपरेशन के बाद इसमें किसी प्रकार का कोई परहेज़ नहीं बताया जाता और आप नॉर्मल दूसरे दिन से अपना काम कर सकती हैं। दूसरे प्रकार का ऑपरेशन होता है जिसको कि बर्च कॉल्पो सस्पेंशन बोलते हैं, जो दूरबीन से होता है। उसमें किसी प्रकार की जाली नहीं लगाई जाती है और उसमें पेशाब की थैली के आगे जो यूरिथ्रा होती है उसके आसपास का जो टिश्यू होता है उसी को सपोर्ट कर कर ऊपर उठा लिया जाता है, जिसकी वजह से जो पेशाब की नली एब्डोमेन का प्रेशर बढ़ने के कारण, यानी पेट पे प्रेशर बढ़ने के कारण नीचे सरक रही थी, वो नहीं सरक सकती क्योंकि उस पर टाका लगा के उसको इस तरीके से सपोर्ट कर दिया जाता है जिससे कि वो नीचे नहीं खिसकेगी और नीचे नहीं खिसकेगी तो डेफिनेटली यूरिन का लीकेज नहीं होगा। तो इस वाले ऑपरेशन में कोई जाली नहीं लगाई जाती, बच्चेदानी के रास्ते में कोई कट नहीं लगाया जाता, इसलिए मैश एक्सपोजर की समस्या ख़त्म हो जाती है और ये हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव है। जनरली इसके बाद किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आती है। हाँ, लेकिन ये पेट के ऊपर से किया जाता है। पेट के ऊपर इस तरीके से जो दूरबीन वाले ऑपरेशन के जो तीन चार निशान होते हैं वो बनते हैं और पूरी जनरल अनस्थेसिया इसमें दिया जाता है, पूरी बेहोशी दी जाती है। ऑपरेशन के दौरान आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होती और दूसरे दिन अस्पताल से छुट्टी हो जाती है। उसमें किसी प्रकार का परहेज़ नहीं बताया जाता। आप तीसरे चौथे दिन से अपना नॉर्मल काम कर सकते हैं। इसके अंदर किसी प्रकार का कोई ब्लड लॉस भी नहीं होता है और ये बहुत ही इफेक्टिव ट्रीटमेंट है, तो डेफिनेटली आप इसके लिए जा सकते हैं। तो इस तरीके से आपको समझ में आ गया कि अगर आपको खांसने छींकने से अगर यूरिन लीकेज होता है तो हम उसको स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस कहते हैं। ये कोई लाइलाज बीमारी नहीं है, इसका अच्छे से इलाज संभव है। आप कीगल एक्सरसाइजेस कर सकती हैं, वजाइनल सर्जरी करा सकती हैं जिसको कि हम टी ओ टी और टी वी टी के नाम से जानते हैं, और नहीं तो आप लेप्रोस्कोपिक सर्जरी करा सकते हैं जिसको कि हम बर्च कॉल्पोसस्पेंशन कहते हैं। तो आप जो भी आपको इलाज सूट करता है आप करवा सकती हैं और अपना इलाज करवा कर आप एक अच्छी ज़िंदगी जी सकती हैं। परेशान होने की ज़रूरत नहीं, कंफर्टेबल लाइफ जिए और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। मैं Dr Sushila Saini आपसे फिर मिलूंगी एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।